गुड मॉर्निंग क्लास फाइव आज हम लोग पढ़ते हैं तशदीद। एक बात जान लीजिए कि तशदीद कहते किसे हैं। तशदीद कहते उसको हैं, यानी कि इसको तशदीद, जिस पे तशदीद हो उसे दो दफ़ा पढ़ना, यानी कि पीछे वाले हर्फ से तशदीद वाले हर्फ को मिलाना और फिर तशदीद पर जो भी एराब हो उसे पढ़ना, ठीक है। तो कहते हैं कि ये जो तशदीद है, जैसे अम्मी, अलिफ मीम ज़बर अम मीम या ज़िर मी, तो पढ़ने का तरीका क्या था? अलिफ मीम ज़बर अम। अब देखिए मीम पे तशदीद है, मीम पे तशदीद है, तो अलिफ को मीम से मिलाया, अलिफ मीम ज़बर अम, ठीक है, फिर पढ़ा मीम ये ज़ेर मी, तो अब क्या हो गया अम्मी, क्योंकि मीम भी या के साथ मिली हुई है तो इसलिए अम्मी। अब अब क्या है बच्चा, तो उसी तरीके से पढ़ना है, बे चे ज़बर बच्चे, अलिफ ज़बर चा बच्चा, ठीक है। उसी तरीके से है फिर बल्ला, बेलाम ज़बर बल्लाम अलिफ ज़बर ला बल्ला, ठीक है। फिर वैसे ही मक्खी, गन्ना, रस्सी, लट्टू, बच्चे, ठीक है। अब ये इसी तरीके का पूरा यानी कि ये वर्ड्स दिया हुआ है, आप इन्हें अच्छे से समझ लेंगे ताकि आपको आने वाले एग्ज़ाम में, आने वाले इम्तिहान में, आपको आने वाले इम्तिहान में जो क्वेश्चंस आए, जो सवालात आए, आपको लिखने में आसानी हो, आप इसे अच्छे तरीके से देख लेंगे। ये है क्या? बिल्ली, मक्का, चक्की, अब्बा, कौवा, चुन्नू, हव्वा, हड्डी, सच्चा, सच्ची, सच्चे, बच्ची, बच्चे, अच्छा, अच्छी, अच्छे, पिल्ला, हुक्का, चुन्नी, मुन्नी, नन्ही, नन्हा, जुम्मन, छक्खन, पट्ठा, जिल्लत, इज्जत, लज्जत, शन्नू, शन्नो, कल्लू, ठीक है। अब ये आप इन्हें, और एक बात याद रखिएगा, ये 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 वाला ये और ये वाला ये, इन दोनों में फ़र्क हमेशा याद रखिएगा कि ये जो है किसके साथ पढ़ा जाएगा, ए कार के साथ, और ये पढ़ा जाएगा दुर्गी कार के साथ, या फिर ए और ये वाला ए, ये वाला जो आप पढ़ते हैं ना, ए ये वाला और उसके बाद एक ये वाला, इसको पढ़ना है ये वाला ई के साथ, ठीक है। तो आप ये समझ जाइएगा, इसे हम हमेशा इस पे गलती ना कीजिएगा। ये बच्चे है, क्या है लास्ट में जो मात्रा आ रहा है, जो लास्ट में जो जो हमारा लफ्ज़ है वो ए के साथ है ना, बच्चे, और ये क्या है देख लीजिए आप अच्छे से, चुन्नी है या बच्चे, और ये देखिए यहाँ पे बच्ची, ये ची के साथ है ना, यानी कि ई के साथ, और ये है ए के साथ, बच्ची बच्चे, ठीक है। क्लास फाइव ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब है सेम प्रोसेस में यहाँ दिया हुआ है, कहते हैं दर्ज ज़ैल अल्फाज पर तशदीद लगाएं, तो सभी में तशदीद लगाना है, रस्सी, रस्सा, जुम्मन, बच्चा, मक्खी, सभी पे जैसे कैसे तशदीद लगाना है, जैसे यहाँ पे है क्या होगा, यहाँ पे इस पे लिख दिया तशदीद डाल दिया यहाँ पे, ठीक है? तो रस्सी उसी तरीके से सब में टोटल में आएगा, ठीक है? अब कहते हैं कि ये टोटल का टोटल है, उसे अब देख लेना है। रस्सी, रस्सा, जुम्मन, बच्चा, मक्खी, अम्मा, अल्लाह, हिल, अल्लाह, ये ये है हल्ला, ठीक है? मल्लाह, नन्हे, मल्लाह मतलब नाविक नाविक जो नाव चलाता है ना, मल्लाह, नन्हे, हड्डी, लच्छी, बग्घी, गुच्छी, डब्बा, चप्पल, ये क्या हो जा हो गया, इसे गुल्ली कह दें, है ना? नत्थू, बब्बू, झुग्गी, अब्बू, मिट्टी, सिक्का, कच्चा, बत्तख। अब कहते हैं भाई तशदीद से बने कोई दस अल्फाज लिखिए, तो कोई दस अल्फाज लिखना है आपको, आप जो है जो आपने पढ़ा है उसी में से अल्फाज दस अल्फाज लिख लेना है। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।